नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel dynamic news पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप लोगों ने सभी ने सुना है कि इंडिया के अंदर ये अफवाहें चल रही थी कि tiktok को किया जाए बैन, परंतु दोस्तों कल रात इंडियन गवर्नमेंट ने एक बड़ा ही अहम फैसला लिया, जिसमें tiktok के साथ-साथ ऐसी ही कुछ और एप्लीकेशन, तकरीबन 57 एप्लीकेशंस को, जो चाइनीज़ एप्लीकेशंस हैं, उनको बंद करने की बात की गई। और फाइनली आज इवनिंग में 4 बजे इन एप्लीकेशंस को बैन कर भी दिया गया। दोस्तों, अब एक सबसे बड़ी बात और एक सबसे बड़ा क्वेश्चन ये उठ रहा है कि जिस प्रकार च-, इंडिया ने चाइनीज़ tiktok, चाइनीज़ एप्लीकेशंस को बैन किया है, क्या उसी तरह चाइना के जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं, मोबाइल फ़ोन्स हैं, क्या इन सभी चीज़ों का भी बायोकाट किया जाएगा? तो दोस्तों आइए देखते हैं कि क्या जो tiktok एप्लीकेशन है क्या वो रियल में बैन हो गई है। तो आओ इसका एक प्रैक्टिकल देखते हैं। मैं मेरे मोबाइल में मैंने इंस्टॉल कर रखा था, तो देखते हैं कि वो काम कर रही है या नहीं कर रही है। तो सबसे पहले आप मेरे मोबाइल की स्क्रीन पे आ गए हैं। इसके बाद अब हम ये देखते हैं कहाँ है। ये देखिए tiktok, इसको मैंने ओपन किया और इसकी स्क्रीन देखिए, आप देख सकते हैं कि यहाँ लिखा हो रहा है no network connection, no internet connection. अब देखो इस पे जो गवर्नमेंट ने जो नोटिस दिया वो भी शो करने लग रहा है कि dear users, we are in the process of to block 59 apps, ensuring that privacy and security of all our users in India remains our utmost priority. तो आप देख सकते हैं ये नोटिस दिया है कि इस वजह से हम जो हैं इन एप्लीकेशंस को बैन कर रहे हैं। तो दोस्तों बड़ी ही दुख की भी बात है और एक अच्छी भी बात है कि जो लोग ज़्यादा tiktok यूज़ कर रहे थे, इंटरटेनमेंट कर रहे थे, उनके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी की बात हो जाएगी। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि कोई इस वजह से सुसाइड ना कर ले। ठीक है दोस्तों, थैंक यू। अगर आपकी जो भी राय हो, क्या आपका भी tiktok मेरी तरह बैन हो गया, बंद हो गया, तो मेरे comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिए। आपकी जो भी राय हो कि मुझे इस प्रकार की और वीडियो बनानी चाहिए तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। Thank you.